चलिए आवाज आ रही है, एक बार सभी लोग कमेंट कर दीजिए, मिल पा रही है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जय हिंद, राम राम सभी को जय हिंद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने और आपसे कह रहा है कि बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कौन सा है। चलिए जवाब देना है, बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय फल है इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए यहां पर देखिए आपका जो आंसर बनेगा इनमें से राइट क्या हो सकता है, फटाफट जवाब दीजिए। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर आ गया है यहाँ पर आपका डी हो जाएगा। याद रखिएगा जो कटहल है ये आपके बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल है, याद रखिए कटहल जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं इससे जुड़े हुए जो भी आपके पॉइंट है, जैसे कि यहाँ पर आपसे पूछे बांग्लादेश तो आप कहेंगे सर कटहल है। अगर नेपाल का राष्ट्रीय फल पूछे तो आपको बताना है रास्पा बेरी हो जाएगा। अफगानिस्तान का राष्ट्रीय फल क्या है तो आप कहेंगे अफगानिस्तान का है अनार हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों श्रीलंका का आपका दिया गया तो श्रीलंका का देख सकते हैं, श्रीलंका का भी क्या है कटहल है। और पाकिस्तान का क्या है तो आपके पाकिस्तान का आम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आम हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे अगर देश और वहां की राजभाषा पूछता है आपके पड़ोसी देशों में से, तो श्रीलंका की जो आपकी राजभाषा है वो आपकी सिंघली है। क्या है? सिंघली है। भूटान की राजभाषा क्या है तो आपकी जोंगखा है। क्या है? जोंगखा है। म्यांमार की राजधानी जानते हैं वर्मी, तो वर्मी से आपको वर्मी याद रहेगा। और चीन की राज, चीन की जो आपकी भाषा है वो क्या है तो चीन की भाषा आपकी मंदारिन, क्या है? मंदारिन हो जाएगा। नेपाल की जो भाषा है वो आपकी नेपाली हो जाएगी। ठीक है, कुछ पॉइंट आपकी क्लियर हुए। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आपसे कह रहा है भारत की सीमा पश्चिम बंगाल के पूरब में निम्नलिखित में से किस देश के साथ लगती है। चलिए अच्छा क्वेश्चन दिया गया है, बताना है कि भारत की जो सीमा है वो पश्चिम बंगाल के पूर्व में वो किस देश के साथ लगती है। इसका आंसर इनमें से राइट क्या हो सकता है। चलिए <clears throat> यहां पर देखिए आपका जवाब आ गया है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा बांग्लादेश के साथ। किसके साथ लगती है तो बांग्लादेश, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, राइट हो जाएगा। हमने कहा सर बांग्लादेश है ना, बांग्लादेश से क्वेश्चन और बनता है कि बांग्लादेश मतलब भारत की सबसे लंबी जो स्थलीय सीमा है किसके साथ है तो आपके बांग्लादेश के साथ आपकी है, है ना। त्रिपुरा से क्वेश्चन बनता है कि भैया त्रिपुरा जो आपका घिरा है बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ, यहाँ पर दोस्तों याद रखिए बिरहो, तो आपका एमपी क्वेश्चन आपका बी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया और आपसे कह रहा है कि भारत के पड़ोसी देश चीन की राजभाषा क्या है। चलिए अभी अभी हमने आपको बताया था कि भारत का जो पड़ोसी देश है चीन, इसकी राजभाषा इनमें से जो आपकी है वो आपकी क्या होगी। चलिए फटाफट जवाब देना है। तो यहाँ पर आप कहेंगे सर ये हमको नहीं पढ़ा है, हमने आपको सब चीज आपको कवर करेंगे, एक भी पॉइंट आपका छूट नहीं पाएगा। बस अगर आपने वीडियो को क्लिक किया है देखने के उद्देश्य से, कुछ सीखने के उद्देश्य से, तो पूरा सीख कर जाइए, आज आपको हर एक पॉइंट सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर थ्री की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपका हो जाएगा सी नंबर, इसे मैंडारिन बोलते हैं या मंदारिन, है ना, क्या बोलते हैं, मैंडरिन या इसे मंदारिन कहते हैं। तो आपका जो आंसर आ गया है वहां पर सी नंबर है राइट हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। देखो अभी हमने आपको बताया भी था, फिर से देख लीजिएगा कि भैया चीन की जो आपकी राजभाषा है वो आपकी कौन सी है, तो आपकी मंदारिन है। म्यांमार की क्या है, वर्मी है। बांग्लादेश की बंगाली है। श्रीलंका की दोस्तों सिंहली और तमिल दोनों भी आपके कुछ क्षेत्रों में आपकी तमिल भी बोलते हैं। पाकिस्तान की क्या है, तो आपकी उर्दू हो जाएगी, ठीक है ना, पाकिस्तान की उर्दू। और अगर अफगानिस्तान की पूछता है तो अफगानिस्तान की दारी या पास्तो बोलते हैं। और मालदीव की क्या है, तो आपका विदेही या कह सकते हैं धी वेही हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका अगला गया है कि भारत के किस पड़ोसी देश के साथ सुंदरवन डेल्टा जो आपका है, सुंदरवन जो है वो साझा करता है। देखिए भारत, भारत किस पड़ोसी देश के साथ सुंदरवन साझा करता है। सुंदरवन जानते हैं, सुंदरवन आपके जो वन है, है ना। यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे सर पश्चिम बंगाल, और वहीं से जुड़ा हुआ आपका कौन है, बांग्लादेश। तो आपका आंसर, आंसर जो आपका हो जाएगा वो आपका ए हो जाएगा बांग्लादेश, जिसको ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही जवाब इनमें से राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। देखा जाए तो गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों की जो डेल्टा क्षेत्र है वहां पर विश्व का सबसे बड़े मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, है ना, विश्व के सबसे बड़े मैंग्रोव वन आपके पाए जाते हैं। देखा जाए तो सुंदरवन, है ना, जो कि चार संरक्षित क्षेत्रों में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में भी ये शामिल किए गए हैं, जो आपके सुंदरवन आपके हैं दोस्तों, याद रखिएगा। और दूसरा, दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, बस एक बार देखें सब पॉइंट आपके क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन दिया है, भारत के पड़ोसी देश भूटान की राजधानी इनमें से है क्या। चलिए जवाब देना है, भारत के पड़ोसी देश भूटान की जो राजधानी है यहाँ पर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो आंसर आएगा वो आपका क्या हो जाएगा, बहुत अच्छे, अति सुंदर। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर आपका जिसका आ गया है यहाँ पर बी नंबर है, बिल्कुल सही हो जाएगा। भूटान की राजधानी क्या है, थिम्पू है। क्या है, थिम्पू, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं देश की राजधानियों में से जैसे भूटान की राजधानी क्या है, तो आप कहेंगे भूटान की राजधानी थिम्पू है। नेपाल की राजधानी क्या है, काठमांडू है। म्यांमार की नई राजधानी क्या है, नईपीदौ है। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। चीन की राजधानी क्या है, तो आपकी बीजिंग हो जाएगा। और यहाँ पर अफगानिस्तान की राजधानी क्या है, तो आपकी काबुल हो जाएगा। श्रीलंका नहीं मिल रहा है, तो श्रीलंका की राजधानी क्या है, श्री जयवर्धनेपुर कोटे। क्या, श्री जयवर्धनेपुर कोटे ये आपकी किसके, श्रीलंका की है। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ सबसे लंबी भूमि साझा करता है। चलिए बताना है आपका जो आंसर बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा कि जो श्रीलंका, भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ सबसे लंबी भूमि सीमा साझा करता है। आंसर नंबर इसमें से क्लिक करना है, इसका आंसर क्या हो जाएगा।
और बड़ा आसान क्वेश्चन है, आपने पढ़ा भी है, है ना। देखा जाए तो भारत की जो स्थलीय सीमा है कुल सात देशों के साथ लगती है, जिसमें सबसे लंबी भूमि सीमा लगभग चार हजार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश के साथ है। बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर आपका जिसका आ गया है बी नंबर है, राइट हो जाएगा बांग्लादेश। बाकी हमने एक बात आपको याद बता, बताया था कि जो बचपन का सपना एमबीए है, बचपन का सपना जो एमबीए हमने आपको ट्रिक बताया है एमबीए, तो ये ट्रिक आपको याद रख लेना है। अगर आपसे पूछे सर फर्स्ट नंबर में कौन है, तो आपने कह दिया सर जी बांग्लादेश, बी से बांग्लादेश, सी से चाइना, दूसरे नंबर में आपको कौन है, चाइना है, तीसरे नंबर में कौन है तो पाकिस्तान है, चौथे में पूछे तो आपको नेपाल बताना है, फिर पांचवें में पूछे तो म्यांमार बताना है, फिर छठे में पूछे तो भूटान, फिर आपका सातवें में तो अफगानिस्तान है। ये क्रम भी आपका ऐसा बनाया गया है कि आपको जीवन में नहीं भूल सकते। अगर ये ट्रिक आपको बनी रहती, याद रहती है, तो जीवन में नहीं आप भूल पाएंगे, याद रहेगा ना। चलिए अब यहाँ पर देख सकते हैं कि जब आपसे पूछा गया है तो इस बात को जरूर याद रखिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि भैया जैसे बांग्लादेश के साथ जो सीमा साझा करते हैं वो कौन, तो देखिए पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। चीन के साथ सीमा साझा करते लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। पाकिस्तान के साथ गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हो जाएगा, ठीक है ना। यहां पर देखा जाए तो आपके नेपाल के साथ कौन सीमा साझा करते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और साथ में यहां पर देखें सिक्किम। म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। यहां पर देखिए भूटान के साथ कौन करते हैं तो असम, सिक्किम और साथ में पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश सीमा बनाते हैं। और यहां पर देखो दिया गया अफगानिस्तान, अफगानिस्तान सिर्फ आपके लद्दाख से, किससे, लद्दाख से। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं, अपनी बेहतर से बेहतर नोट्स बना सकते हैं, है ना। कोई कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इतने बेहतर तरीके से आपको पढ़ना है। यहाँ पर देखो दिया गया है क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि विश्व का वह एकमात्र देश कौन सा है जहां बाघ और शेर दोनों पाए जाते हैं। चलिए <clears throat> विश्व का वह एकमात्र देश कौन सा है जहां पर बाघ और शेर दोनों पाए जाते हैं। तो दोस्तों यहां पर देखेंगे आप कहेंगे आंसर नंबर आपका डी हो जाएगा। दोस्तों याद रखिए अगर आपका जवाब चुना है आप लोगों ने डी नंबर भारत, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एकमात्र देश ऐसा है जहां तक देश और आ, मतलब शेर और बाघ दोनों ही पाए जाते हैं, है ना। मतलब भारत में जो शेर है सर्वाधिक कहाँ मिलते हैं, अगर क्वेश्चन ये पूछे भारत में जो शेर है वो सर्वाधिक कहाँ मिलेंगे, तो याद रखिए गिर नेशनल पार्क जो कि गुजरात में है। कहां पर है? गिर नेशनल पार्क जो कि आपके गुजरात में है, ठीक है। बाघों की सर्वाधिक संख्या पूछे कहां पर है, तो आप कहेंगे सर बाघों की सर्वाधिक संख्या बता सकते हैं, जल्दी से कमेंट करिए। बाघों की सर्वाधिक संख्या कहां पर है? एमपी में है, याद रखिए एमपी में आपका हो जाएगा, एमपी में दोस्तों याद रखिए मध्य प्रदेश में है। अगर पूछे भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व हैं, भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व है, तो आपको बताना है सर चौवन टाइगर रिजर्व आपके भारत में दोस्तों याद रखिएगा। अब कुछ महत्वपूर्ण टाइगर रिजर्व है, जैसे क्वेश्चन आपसे पूछेगा तो आपको तुरंत बताना है कि सर जी नागार्जुन सागर श्रीशैलम ये आपके आंध्र प्रदेश में है, है ना। नागार्जुन सागर ये फैला हुआ है आंध्र प्रदेश तेलंगाना। नामदफा पूछा जाता है, नामदफा जो आपका कहां पर है, अरुणाचल प्रदेश में है।
मानस जो आपका दिया है आपके असम में है, है ना। काजीरंगा तो आपने सुने ही होंगे, काजीरंगा, है ना। रणथंभौर और सरिस्का ये कहाँ पड़ते हैं? राजस्थान में पड़ते हैं। दुधवा और पीलीभीत जो आपके टाइगर रिजर्व आपके कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। जिम कार्बेट और राजा जी जो टाइगर रिजर्व है आपके उत्तराखंड में है। कान्हा और बांधवगढ़ जो आपके टाइगर रिजर्व है आपके मध्य प्रदेश में है। इंद्रावती टाइगर रिजर्व आपके छत्तीसगढ़ में। पेरियार टाइगर रिजर्व आपके कहाँ पर है? तो आपके केरल में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पढ़ रहे हैं। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है कि कौन सा भारतीय राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है। अभी हमने आपको बताया था, पूरी अच्छी तरीके से दिखाया भी था। हमने कहा सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका मेघालय, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, भाई बांग्लादेश के साथ पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम ये आपके हैं। अब यहाँ पर बिहार का तो नाम नहीं आया है तो आपका आंसर नंबर आपका बी हो जाएगा। बिहार इसमें से सीमा साझा नहीं करता, ऑप्शन नंबर आपका जिसका आ रहा है बी नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भारत के पड़ोसी देश अफगानिस्तान की राजधानी इनमें से क्या है। चलिए बताना है भारत के जो पड़ोसी देश हैं, है ना, कौन है यहाँ पर? अफगानिस्तान, इसकी राजधानी क्या बता सकते हैं आप लोग? अभी अभी हमने बताया था, जिक्र किया है। जो चीज हम आपको बता देंगे वही आपसे पूछेंगे, एक्स्ट्रा कुछ नहीं पूछेंगे, है ना। जो आपको हम बताते चलेंगे वही आपसे पूछते हुए चलेंगे और आपको बिल्कुल दिमाग लगाना है, क्लास में ही आपका दिमाग रहना चाहिए। देखिए जवाब यहाँ पर आ गया है, नाइन का ऑप्शन क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे पड़ोसी देश अफगानिस्तान की राजधानी जो आपकी है वो काबुल है। क्या है? काबुल, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिए काबुल हो जाएगा, ठीक है ना। बाकी और भी जैसे देश आपके हैं यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे अफगानिस्तान की राजधानी हमने बताया आपकी काबुल है, नेपाल की राजधानी काठमांडू हो जाएगा, जापान की राजधानी टोक्यो है, ईरान की राजधानी क्या है? तो ईरान की राजधानी दोस्तों क्या है? तेहरान है। क्या है? तेहरान है। वहीं पर दोस्तों चीन की राजधानी पूछता है तो चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग है। मालदीव की राजधानी माले और सऊदी अरब की राजधानी क्या है? रियाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रियाद हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कितने देश भारत के साथ भूमि साझा करते हैं? कितने देश भारत के साथ भूमि साझा करते हैं? ये आपको पढ़ाया गया है अभी, है ना। चलिए कितने हो जाएंगे जल्दी से बताइए। <clears throat> चलिए ऐसे क्वेश्चन यहां पर देख सकते हैं सात बिल्कुल सही है, याद रखिएगा बी नंबर हो जाएगा सात, है ना। बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान है, जो कि आपका बचपन का सपना है, बी ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश की मुद्रा का नाम बताना है। चलिए बताया है भारत के पड़ोसी देश जो आपका कौन है? बांग्लादेश भैया, तो इसकी मुद्रा का नाम बता दीजिएगा। चलिए फटाफट बताइएगा क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब आ गया है। यहां पर देखा जाए तो आपका जवाब हो जाएगा बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो आपका टका है, टका, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, टका हो जाएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि आपकी बांग्लादेश की मुद्रा टका है, उसी प्रकार से अगर आपसे पूछे कि नेपाल के तो आपकी नेपाली रुपया हो जाएगा। थाईलैंड की राजधानी, थाईलैंड की जो मुद्रा है उसका नाम है बाहत, या इसको भात भी कहते हैं या बाहत कहते हैं, दो में से कोई एक मिलेगा, बहत आपको हमेशा मिलता है। यहाँ पर चीन की राजधानी तो आपको मालूम है कि चीन की मूल इकाई जो आपकी है वो कौन है, तो यहाँ पर याद रखिए चीन की राजधानी क्या है, रेनमिन। क्या है, रेनमिनबी, लेकिन मूल इकाई कौन है, युआन हो जाएगा। म्यांमार की राजधानी क्या है, क्यात है। भूटान की राजधानी जो बहुत पूछा जाता है, भूटान की राजधानी ये आपका हो जाएगा न्यूक्ट्रम। क्या हो जाएगा, न्यूक्ट्रम हो जाएगा। क्लियर हो रहा है, हर चीज और हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चलेंगे, कोई अंधी तुक्का नहीं मारना है, है ना, पूरा ज्ञान होके लेके चलना है। कह रहा भारत के पड़ोसी देश भूटान की आधिकारिक भाषा कौन सी है? <clears throat> चलिए, भारत के पड़ोसी देश भूटान की आधिकारिक भाषा जो आपकी है यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो भैया भूटान की जो आधिकारिक भाषा है वो आपकी कौन सी है? तो याद रखिए यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा जोंगखा। क्या है, जोंगखा। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका बी नंबर हो जाएगा, जोंगखा हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आपकी भूटान का पूछा गया है, भूटान की जो आधिकारिक भाषा थी कौन है, तो आप कहेंगे जोंगखा है। उसी प्रकार से बांग्लादेश की आपकी बंगाली है। श्रीलंका के सिंगली और तमिल दोनों बोलते हैं। सऊदी अरब में दोस्तों अरबी भाषा बोलते हैं। यहाँ पर मालदीव में बोलते हैं क्या, मालदीव जो आपका धिवेही या विदेही, और ईरान में बोलते हैं फारसी। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया है कौन सा देश त्रिपुरा को पश्चिम, उत्तर और दक्षिण दिशाओं से घेरता है? कौन सा देश त्रिपुरा को पश्चिम, उत्तर और दक्षिण दिशाओं से घेरता है? यहाँ पर दोस्तों आपका जो आंसर बनेगा और राइट इनमें से क्या हो सकता है। चलिए, अति उत्तम आंसर भी आ रहे हैं और बेहतर आ रहे हैं, लाजवाब क्वेश्चन है और लाजवाब आंसर भी हैं, मतलब सब लोग यहाँ पर बिल्कुल से इस क्वेश्चन का आंसर दे दिए हैं। यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा ए नंबर बांग्लादेश। बिल्कुल सही जवाब है कि भैया बांग्लादेश त्रिपुरा को पश्चिम, उत्तर और दक्षिण दिशाओं से घेरता हुआ है, है ना। इसका जो आंसर है वो आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर ए राइट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन दिया गया है भारत एशिया के किस भाग में स्थित है? भारत जो आपका है एशिया के किस भाग में स्थित है? क्वेश्चन नंबर बारह, ऑप्शन को लॉक किया जाए। चलिए, हमने कहा पूरे की अगर बात करते हैं, है ना, पूरे यहाँ पर मैप में देखा जाए तो आप कहेंगे सर जी आपका जो भारत है कहीं कुछ प्रकार से यहाँ पर है, है ना, यहाँ पर आपका है, यहाँ से एक रेखा चली गई। अब यहाँ पर देखिए ऐसे रेखा देखा जाए तो आप कहेंगे सर ये दक्षिण में आपका आ रहा है, है ना, कहाँ आ रहा है, दक्षिण में आपका आ रहा है। तो आप कहेंगे सर इसका आंसर आपका हो जाएगा क्या, यहाँ पर दक्षिण एशिया, इसका आंसर आपका भी हो जाएगा दक्षिण एशिया हो जाएगा, है ना। देखा जाए तो भैया भारत एशिया के दक्षिणी भाग अर्थात दक्षिण एशिया में से स्थित है। कुछ दक्षिण एशियाई देश जैसे Pakistan, Nepal, Bhutan, Myanmar, Bangladesh, Cambodia, Indonesia, Thailand, ये सब इसी भाग में आपके आते, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है वर्मी भारत के किस पड़ोसी देश की राजभाषा है?
वर्मी भारत के किस पड़ोसी देश की राजभाषा है? बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, नाम से ही पता चल गया है और आंसर लगभग सभी का आ गया है। यहाँ पर देखिए आपका जवाब क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर म्यांमार की है। कहाँ की है? म्यांमार। यहाँ पर हो जाएगा म्यांमार बन जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि भैया बर्मी हमने बताया बर्मी कहाँ की है, तो आपकी म्यांमार की है। तो आप कहेंगे सर मंदारिन आपकी चीन की है। उर्दू कहाँ की है, तो आपकी पाकिस्तान की है। दारी या पास तो अफगानिस्तान की हो जाएगी, है ना। और खमेर कहाँ की है, तो खमेर है आपकी कंबोडिया की है, कंबोडिया। तो दोस्तों कंबोडिया में एक क्वेश्चन बनना है, कंबोडिया में से एक क्वेश्चन बनना है। एक क्वेश्चन आप बता सकते हैं क्या क्वेश्चन हो सकता है? चलिए क्वेश्चन जो आपका है कंबोडिया में, तो हमने कहा सर कंबोडिया में वो ओंकार वाट का मंदिर है, विश्व में प्रसिद्ध सबसे बड़ा मंदिर है। और याद रखिएगा ये जो कंबोडिया है मंदिर, ये आठवां अजूबा में आपका शामिल किया गया है। पहले सात अजूबे थे, अब आठ अजूबे हो गए हैं, जो कि कंबोडिया का ये मंदिर है दोस्तों, याद रखिएगा। क्लियर हो गया है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दिया है श्रीलंका भारत से द्वारा अलग होता है। चलिए बहुत अच्छे, देखो दिया है श्रीलंका भारत से द्वारा अलग होता है, तो दोस्तों ये बताइएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा, किससे अलग होता है? यहां पर देखिए भारत और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका हो जाएगा पाक जल संधि। क्या बताना है? पाक जल संधि। ये पाकिस्तान मत पहुंच जाइएगा, है ना। ये बड़ा कंफ्यूज करता है जब लोग नहीं पढ़े होते हैं और यह दिमाग काम नहीं कर रहा होता है, कभी-कभी आता हुआ क्वेश्चन गड़बड़ हो जाता है और जल्दीबाजी में होता है। ये सबके साथ होता है, हमारे साथ भी होता है। तो दोस्तों याद रखिए श्रीलंका और भारत के बीच आपकी पाक जल संधि है, है ना, पाक जलडमरू मध्य जिसे बोल देते हैं, है ना। और यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सही हो जाएगा। अगर पूछे श्रीलंका की राजधानी क्या है, तो हमने बताया था श्रीलंका की आधिकारिक राजधानी श्री जयवर्धनेपुर कोटे है। आधिकारिक भाषा पूछे सिंगली है, है ना। और श्रीलंका एक द्वीपीय देश में है, द्वीप में बसा हुआ है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि पश्चिम बंगाल किस देश के साथ अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है? बेहतरीन क्वेश्चन दिया गया है। यहां पर जवाब देना है कि बंगाल, जो पश्चिम बंगाल है, किस देश के साथ अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है, यहां पर बताना है। देखिए यहां पर देखा जाए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बांग्लादेश, देखिए पश्चिम बंगाल बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन आपका बी हो जाएगा बांग्लादेश के साथ, ठीक है ना। याद रखिए पश्चिम बंगाल बांग्लादेश के साथ अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। अगर बांग्लादेश से पूछा गया है तो आपको बांग्लादेश की पूछे की राजधानी क्या है तो आप कहेंगे ढाका है। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है तो आप कहेंगे टका है। बांग्लादेश की भाषा क्या है तो आप कहेंगे सर बंगाली हो जाएगा। यहाँ पर अगले क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उन्नीस सौ बासठ में मैकमोहन रेखा के क्षेत्र में भारत का युद्ध किस देश के साथ हुआ था? चलिए यहाँ पर जवाब देना है उन्नीस सौ बासठ में मैकमोहन रेखा के क्षेत्र में भारत का युद्ध किस देश के साथ हुआ था दोस्तों बताना है।
कहते हैं भर्तियाँ थोड़ी होती हैं, फॉर्म ज्यादा होते हैं, मेहनत उसी को कर, वही करता है जिन्हों सफल होते हैं। मतलब सफलता उन्हीं को मिलेगी जो मेहनत करेंगे। ऐसे तो भैया पढ़ने के लिए, फॉर्म डालने के लिए तो दुनिया डाल देती है, लेकिन जॉब उसी को मिलेगा जो कंटिन्यू रहता है और मेहनत भयंकर करता है। आज के समय मेहनत आपको करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि क्लास में आए चले गए, देखा चलो कोई बात नहीं, चल रहा है तो चलने दीजिएगा, ठीक है, ऐसे नौकरी नहीं मिलती है, ठीक है। देखो हमने कहा सर यहाँ पर आंसर क्या होगा, तो आप कहेंगे सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर लगभग लगभग सही जवाब आ गया है, है ना। यहाँ पर देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। <clears throat> यहाँ पर देखिए आपका जो आंसर है उन्नीस सौ बासठ के मैकमोहन रेखा के क्षेत्र में भारत का युद्ध किस देश के साथ हुआ था, चलिए बताइएगा। यहाँ पर देखिए आपका जवाब हो जाएगा डी नंबर, यहाँ पर चीन हो जाएगा, चीन के साथ हुआ था ना, क्योंकि बासठ की बात हो रहा है, है ना। कह रहे ये क्वेश्चन मेरे महाराज जी कहाँ से आ रहे हैं, है ना, अपनी आँखें बंद कर लीजिएगा, है ना, या तो क्लास निकल जाइएगा। जब यही नहीं ज्ञान है कि ये क्वेश्चन आपको कहाँ से आ रहे हैं तो फालतू में देख रहे हो। जब यही नहीं मालूम है कि सर मेरे को आते ही नहीं है ये कहाँ से क्वेश्चन आए, तो क्या मतलब है ऐसा पढ़ने से, है। अरे पेपर उठा के देखिए, प्रीवियस ईयर उठा के देखिए, थोड़ा दिमाग लगाइए, है ना। ऐसे क्वेश्चन को कह रहे हैं कहाँ से आता है, तो बिल्कुल बेकार है, नश्वर है, पढ़ाई बेकार है आपके लिए। चलिए यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है कि भैया पाकिस्तान, देखो उन्नीस सौ बासठ में जो युद्ध हुआ था, है ना, उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ था वो चीन के साथ हुआ था। हमने कहा मैक मोहन रेखा भारत चीन के बीच उन्नीस सौ चौदह में निर्धारित की गई थी। ये जो मैक मोहन रेखा है ये उन्नीस सौ चौदह में निर्धारित की गई थी। अगर रेडक्लिफ रेखा पूछता है, अगर रेडक्लिफ रेखा पूछता है तब क्या बोलेंगे, तो हमने कहा रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच होती है। क्या रेडक्लिफ रेखा पूछी नहीं गई थी एग्जाम में, बताइए, क्या रेडक्लिफ रेखा पूछी नहीं गई है? तो एक एक धीरे धीरे ज्ञान होता है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल से हलवा है बिल्कुल खा लीजिए। रेडक्लिफ याद रखिए, रेडक्लिफ रेखा ये भारत पाकिस्तान के बीच है। अगर आपसे पूछे डूरंड रेखा, डूरंड रेखा आपसे पूछे तो क्या बताएँगे कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन है। बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब क्वेश्चन दिया गया है। चलिए बताइए यहां पर क्या हो जाएगा, <clears throat> जल्दी से बताइए। हमने कहा सर क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है? यहां पर भारत हो जाएगा क्या भाई, भारत कहाँ है? चलिए देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश इनमें से कौन सा है दोस्तों बताना है। एशिया का सबसे छोटा देश नहीं पूछा गया है। यहां पर देखिए आपसे पूछा गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश।
अब यहाँ पर पड़ोसी देश जो ऑप्शन है याद रखिए इसको सी लगाना है, आपको भूटान लगाना है, जो कि ये स्थलीय सीमा से लगा हुआ है। क्या ये स्थलीय सीमा से लगा हुआ है दोस्तों, याद रखिएगा स्थलीय सीमा से। यहाँ पर आंसर आपका सी भूटान आपको लगाना है। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया और आपसे कह रहा है कि मैकमोहन रेखा एक रेखा है जो चीन और भारत के राज्य से अलग करती है। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर 19 नंबर का जो ऑप्शन है राइट हो जाएगा आपका कौन है? चलिए मैकमोहन रेखा जो चीन और भारत के साथ अलग करती है, लेकिन कहां से? तो ये अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करती है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सी रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग कर देती है, बीस नंबर आपसे कह रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर है, आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पर जो आंसर आपका आ गया है, जवाब लगभग सभी का सही है। आप कहेंगे सर पाकिस्तान अफगानिस्तान डूरंड रेखा, इसका जो आंसर है यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिए सी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। यहाँ पर देखिए हमने बताया कि अगर पूछे अफगानिस्तान की राजधानी क्या है तो कहेंगे सर अफगानिस्तान की राजधानी है ना क्या हो जाएगा, काबुल हो जाएगा। अफगानिस्तान की हमने भाषा बताया था दारी या पाश्तो भाषा। अफगानिस्तान की मुद्रा क्या है, अफगानी, अफगानी हो जाएगा ना। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, जो कि आपको पढ़ा दिया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है कि भारत और पाकिस्तान को अलग करने वाली सीमा रेखा को क्या कहते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा। तो हमने कहा सर भारत और पाकिस्तान को अलग करने वाली जो सीमा रेखा है यहाँ पर याद रखिए इसका आंसर सी हो जाएगा आपका रेड क्लिफ रेखा, इसका आंसर आपका सी हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की भूमि सीमा नहीं लगती है? भूमि सीमा नहीं लगती है, क्वेश्चन नंबर 22 ऑप्शन लॉक करना है, नहीं लगती है। जल्दी से कमेंट करें। तो आप कहेंगे सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका म्यांमार के साथ लग, बांग्लादेश लगता है, म्यांमार हो जाएगा, चीन हो जाएगा, लेकिन श्रीलंका के साथ ये भूमि की सीमा नहीं लगता है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। श्रीलंका जो आपका द्वीपी में बसा हुआ है, श्रीलंका की अगर बात करते हैं इसकी राजधानी क्या है तो श्री जयवर्धनेपुर कोट्टे हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भूटान और भारत के निम्नलिखित किन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? जो भूटान है वो भारत के साथ कौन से राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, अभी आपको बताया भी गया था, है ना। यहाँ पर देखिए चार राज्यों के साथ लगती है, कितने? चार राज्यों के साथ सीमा लगती है भूटान की। अब यहाँ पर देखिए भूटान की जब चार के साथ लगती है तो आप कहेंगे सर देखिए सिक्किम तो मिल ही रहा है, पश्चिम बंगाल भी है, असम भी है और आपका अरुणाचल प्रदेश भी है, मतलब ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। कितनी लगती है तो आपकी 699, कितनी? 699 किलोमीटर की सीमा लगती है। ये पूछे भूटान की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से मिलती है? क्या भूटान की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य से? तो असम राज्य के साथ। किसके साथ? असम राज्य के साथ सबसे लंबी सीमा लगती है आपकी भूटान की, याद रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि मन्नार की खाड़ी द्वारा कौन सा देश भारत से अलग होता है? मन्नार की खाड़ी है कहां पर है? तो हमने कहा सर मन्नार की खाड़ी दिया है और मन्नार की खाड़ी कौन सा देश भारत को अलग करता है? जवाब देना है आपका, सुंदर सा जवाब है, क्वेश्चन भी लाजवाब है। यहाँ पर देखिए आपका जो आंसर बनेगा यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा। चलिए हमने कहा सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर आ गया है लगभग लगभग सभी का सही है। मन्नार की खाड़ी द्वारा देश है ना कौन है? तो आपका जवाब ए हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा श्रीलंका। क्या हो जाएगा? श्रीलंका, जिसको ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही हो जाएगा, श्रीलंका आपका आंसर बन जाएगा। क्लियर हो गया है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहां पर देखिए आपसे कह रहा है क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन भारत के दो द्वीपीय पड़ोसी देश हैं? चलिए बताइए क्या हो जाएगा। चलिए हमने कहा सर जी निम्नलिखित में से कौन भारत के दो द्वीपीय पड़ोसी देश हैं? दो द्वीपीय पड़ोसी देश हैं। तो हमने कहा सर यहां पर देखा जाए तो आपका जो आंसर बनेगा वो राइट क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। 25 नंबर का जो ऑप्शन है लगभग लगभग सभी का सही आ गया है, है ना। यहां पर देखिए जो आपका आंसर है श्रीलंका और मालदीव। श्रीलंका और मालदीव ये द्वीपीय देश हैं। द्वीपीय मतलब होता है कि कोई ऐसे देश बसा है चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ होता है, तो ये होते हैं द्वीपीय होते हैं, है ना। अब यहां पर दोस्तों देखा जाए एक क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन आपसे होता है कि एक शब्द आता है आठ डिग्री चैनल, है ना। कौन होता है? आठ डिग्री चैनल। ये जो आठ डिग्री चैनल है भारत के लक्षद्वीप, है ना, और मिनिकाय, याद रखिए आठ डिग्री चैनल है लक्षद्वीप और आपके मिनिकाय, मिनिकाय को आपको क्या करता है, अलग करता है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर देखिए मालदीव में जब लगभग देखा जाए मालदीव में लगभग बारह सौ द्वीपों का एक समूह है, ठीक है। यहां पर मालदीव की राजधानी क्या है, तो मालदीव की राजधानी है माले। क्या है? माले है। मालदीव की शासकीय धर्म क्या है, तो यहाँ पर इस्लाम धर्म आपका जो शासकीय धर्म है वो इस्लाम धर्म है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि दसई और सबसे महत्वपूर्ण त्योहार का सबसे लंबा त्योहार है, मतलब दसई का सबसे लंबा और सबसे महत्वपूर्ण त्योहार है ये है नेपाल का है। कहाँ का है? नेपाल है दोस्तों। इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। जो आपका दसई त्योहार है ये कहाँ का है, तो नेपाल का है। ये देवी दुर्गा द्वारा, है ना, महिषासुर का वध जो किया गया था, पौराणिक कथा आपने सुना होगा, उन्हीं की बुराई पर अच्छाई के जीत के लिए ये मनाया जाने वाला जो त्योहार है नेपाल का सबसे लंबा और सबसे महत्वपूर्ण त्योहार आपका है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है ना। क्लियर हो गया है। एक क्वेश्चन होता है, एक मंदिर है, है ना, विश्व प्रसिद्ध पशुपतिनाथ का मंदिर। कौन है? पशुपतिनाथ। आप लोग देखेंगे होंगे, गएंगे होंगे। पशुपतिनाथ का मंदिर जो आपका है ये कहाँ है, तो काठमांडू नेपाल में है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा भारत और चीन के बीच स्थित एक पहाड़ी दर्रा है? भारत और चीन के बीच जो पहाड़ी दर्रा है दोस्तों, यहाँ पर आंसर इनमें से क्या हो जाएगा?
चलिए कमेंट करें जल्दी से। हमने कहा सर भारत और चीन के बीच जो आपका एक पहाड़ी दर्रा है ना, ये पहाड़ी दर्रा है कौन? भारत और चीन की बात कह रहा है, पाकिस्तान की बात नहीं कह रहा है। तो हमने कहा सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर आ गया है यहाँ पर सी हो जाएगा काराकोरम दर्रा। कौन है? काराकोरम दर्रा है, याद रखिए काराकोरम दर्रा जो आपका है ये भारत और चीन के बीच स्थित एक पहाड़ी दर्रा है दोस्तों, याद रखिएगा। आंसर नंबर आपका बनेगा यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा दर्रा दिया है तो दो दर्रा और देख लीजिएगा। एक दर्रा पूछा जाता है, जैसे एक होता है कि खैबर दर्रा, है ना, कौन है? खैबर दर्रा। तो ये जो खैबर दर्रा आपका है ये किसके बीच है? तो आपके पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान और आपके अफगानिस्तान के बीच आपका खैबर दर्रा है जो कि पूछा जाता है। यहाँ पर नाथुला दर्रा पूछेगा कि सर जी नाथुला दर्रा है ना, पूछा गया है। नाथुला दर्रा जो आपका है, नाथुला दर्रा ये कहां पर है? तो आप कहेंगे सर भारत और तिब्बत चीन सीमा के बीच में आपका है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर देखिए एक शब्द दिया गया है धर्म, और आपके यहाँ पर देखो जैसे हमने बताया म्यांमार में कौन धर्म चलता है? बौद्ध धर्म, ठीक है। म्यांमार में जो लोग धर्म मानते हैं वो आपके कौन मानते हैं? तो याद रखिएगा म्यांमार में बौद्ध धर्म है, पाकिस्तान में इस्लाम, इस्लाम, नेपाल में हिंदू और भूटान में भी क्या बौद्ध धर्म आपको मानते हैं, याद रखिएगा, नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ष 1960 में किस जल संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में किस जल संधि पर हस्ताक्षर हुए थे, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर जी सिंधु समझौता हुआ था। कौन हुआ था? सिंधु समझौता हुआ था, मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच नदियों के जल का बंटवारा हुआ था और 1960 में सिंधु जल पर कराची में हस्ताक्षर हुए थे, है ना। और इसमें से कहा गया था कि तीन पूर्वी जो नदियां हैं ब्यास, रावी और सतलज, इनका नियंत्रण भारत को रहेगा और तीन पश्चिमी नदियां जो सिंधु, चिनाब और झेलम हैं, इसका नियंत्रण पाकिस्तान को दिया गया था, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि पारो शहर जो स्थल है एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है कहाँ का? पारो शहर जो आपका एक पर्यटन स्थल है ये आपके है कहाँ का, ये बताना है। तो दोस्तों ये है आपके भूटान का है, कहाँ का है? भूटान। दोस्तों इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, भूटान हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कुछ पर्यटन स्थल हैं जिनको आपको नोट कर लेना है। जैसे अभी बताया भूटान का क्या है, पारो है, थिम्पू तो जानते हैं राजधानी है, और यहाँ पर पाकिस्तान में लाहौर, मुल्तान और कराची जानते हैं। बांग्लादेश में दोस्तों देखिए ढाका है, चटगांव है और आपका बारिशाल है। श्रीलंका में कैंडी है ना, कैंडी भी आपको बहुत महत्वपूर्ण पूछा भी जाता है, और आपकी कोलंबो भी आपको जानते हैं। बाकी कुछ ही पॉइंट तो आपको नहीं जानते हैं, है ना, जैसे गाले फोर्ट आपका है। यहाँ पर देखिए म्यांमार की राजधानी तो जानते हैं नैपीदाव है, मांडले है, रंगू यंगून हो जाएगा। मालदीव में अड्डू, एटाल और माले ये आपके हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि गोंगसा उग्येन वांगचुक किस धर्म भूटान के पहले सम्राट बने थे? नाम है गोंगसा उग्येन वांगचुक किस वर्ष भूटान के पहले सम्राट बने थे? तो दोस्तों यहाँ पर आंसर आपका डी हो जाएगा 1907 में। कब बने थे? 1907, इसका आंसर राइट हो जाएगा। हमने कहा सर भूटान में देखा जाए तो कौन सा धर्म है, तो आप कहेंगे बौद्ध धर्म के अनुयायियों की संख्या कुल जनसंख्या में सर्वाधिक आपकी है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि बांग्लादेश तक था पाकिस्तान का हिस्सा, मतलब जो बांग्लादेश है ये पाकिस्तान का हिस्सा कब तक था, ये बताना है। चलिए <clears throat> बताइए भाई, जो सरल सरल कह रहे थे अब आप बताइए। हमने कहा सर यहाँ पर जो आपका आंसर है वो राइट क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर यहाँ पर देखा जाए तो आंसर नंबर क्या हो जाएगा सैंतालीस से इकहत्तर, उन्नीस सौ सैंतालीस से इकहत्तर का जो समय है, है ना, इकहत्तर तक जो समय है तो वो क्या था कि भैया ये बांग्लादेश जो था वो पाक, पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। लेकिन 26 मार्च 1971 को स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश का गठन हो गया था दोस्तों, याद रखिएगा, है ना, क्योंकि क्वेश्चन पूछेगा अगर आजादी कब मिली थी तो 1971 में पाकिस्तान का हिस्सा जब था, इसके बाद आजादी मिल गई, फिर इसके बाद एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एशिया की सबसे बड़ी घाटी है? एशिया की सबसे बड़ी घाटी जो आपकी है यहाँ पर क्या हो जाएगी? तो हमने कहा सर एशिया की सबसे बड़ी घाटी है, ये घाटी का नाम क्या है? तो डोंग घाटी। क्या नाम है? डांग घाटी। इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, डांग घाटी हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। और यहाँ पर देखिएगा अगर कुछ क्वेश्चन और पूछे, कैसे एक घाटी पूछेगा, फर, फरगना घाटी कहाँ पर है? क्या फरगना घाटी कहाँ पर है? फरगना आपने नाम सुना होगा, बाबर फरगना, है ना। तो फरगना जो घाटी है उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान में है। अगर पूछे जो आपका अलाय घाटी कहाँ पर है तो किर्गिस्तान में है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सोने का शेर अपने दाहिने अग्र पंजे में तलवार पकड़े हुए, है ना, खड़ा हुआ है, और ये जो प्रतीक है आपके कहाँ का है? तो सोने का शेर अपने दाहिने अग्र पंजे में तलवार पकड़े हुए, कहीं का प्रतीक देखा है आपने, कहाँ का है? तो कहेंगे सर ये है आपके श्रीलंका का है। याद रखिए इसका आंसर आपका ये हो जाएगा कि भैया सोने का शेर अपने दाहिने अग्र पंजे में तलवार पकड़े हुए, ये श्रीलंका का है। अगर हम आपसे पूछे सर भूटान का क्या है तो बता सकते हैं भूटान का, तो कहेंगे ड्रक। क्या कहेंगे? ड्रक। या, या भूटानी पौराणिक कथाओं में से थंडर ड्रैगन कहते हैं। क्या बोलते हैं? याद रखिएगा इसी ड्रक को ही पौराणिक कथाओं में इसको थंडर क्या बोलते हैं? थंडर कहते हैं। पेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था थंडर ड्रैगन का देश किसे कहते हैं, है ना, या थंडर बोल्ट आपसे पूछा गया था तो आपका भूटान को कहते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश में प्रसिद्ध कटास राज का मंदिर परिसर कई धर्मों के मंदिरों के साथ स्थित है? क्या दिया है यहाँ पर? दिया है कटास राज मंदिर परिसर कई धर्मों के मंदिरों के साथ है, तो ये है आपकी पाकिस्तान, आंसर आपका ए हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखिएगा जैसे कि आपका दिया है कटास राज मंदिर कहाँ पर है? आपके पाकिस्तान में। उसी प्रकार से पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ पर है? नेपाल में है। अगर मुन्नेश्वर मंदिर पूछे तो आपके श्रीलंका में है। ढाकेश्वरी मंदिर कहाँ पर है? तो आपके दोस्तों बांग्लादेश में है। और ओंकार वाट मंदिर तो आप जानते हैं कि सर ओंकार वाट का मंदिर कहाँ पर है? आपके कंबोडिया में है। अगला दिया गया सागर माथा का एक नेपाली नाम क्या है? सागर माथा का एक नेपाली नाम क्या है? तो दोस्तों सागर माथा माउंट एवरेस्ट, याद रखिए यहाँ पर आंसर आपका डी हो जाएगा कि सर सागर माथा ये माउंट एवरेस्ट का एक नेपाली नाम है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर आपकी है, है ना। और यहाँ पर नेपाल के अन्य पर्वत शिखर जैसे मकालू, लौसो, धौलागिरी, अन्नपूर्णा भी आपके होते हैं। यहाँ पर अगर कंचनजंगा पूछे तो भाई कंचनजंगा शिखर भारत और नेपाल के मध्य आपके स्थित है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? चलिए बताइएगा भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है। यहाँ पर आंसर नंबर है राइट क्या हो सकता है, ये जवाब देना है। तो हमने कहा सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सबको जवाब देना है। चलिए <clears throat> बहुत अच्छे, अति सुंदर। यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर आ गया है लगभग लगभग सभी का सही है। हमने कहा भूटान का जो राष्ट्रीय खेल है वो हो जाएगा तीरंदाजी। क्या हो जाएगा? तीरंदाजी, जिसको ऑप्शन आ रहा है ये नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब यहाँ पर जो आपके पड़ोसी देश हैं जैसे भूटान है तो भूटान का तो आपने पढ़ लिया कि भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है, तीरंदाजी है। पाकिस्तान का भैया कौन है तो आपका फील्ड हॉकी है। नेपाल का क्या है, वॉलीबॉल है। बांग्लादेश का क्या है तो कबड्डी है। श्रीलंका का क्या है तो आपकी वॉलीबॉल है, है ना। और यहाँ पर चीन का क्या है तो चीन का हो जाएगा आपका टेबल टेनिस हो जाएगा। हमने आपके जो भारत के पड़ोसी देश हैं वो जो जितना भी पॉइंट है, चाहे वो आपके खेल हो, चाहे पर्वत हो, चाहे कई भाषा हो, चाहे कुछ भी हो, थोड़ा सा वीडियो हमारा लॉन्ग जरूर हो जाता है, लेकिन आपको पूरी तरीके से ज्ञानवर्धक होता है। कोई भी चीज आपकी छूट कर नहीं जा सकती है इस वीडियो से, ठीक है। यहाँ पर देखो हमने कहा सर यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है तो श्रीलंका का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? श्रीलंका का सबसे बड़ा शहर जो आपका है दोस्तों इनमें से क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करें। श्रीलंका का सबसे बड़ा जो शहर है वो आपका है क्या? वेरी गुड। यहाँ पर देखिए हमने कहा सर श्रीलंका का सबसे बड़ा जो शहर वो आपकी कोलंबो, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही हो जाएगा कोलंबो। कहां पर है? ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा कोलंबो, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए अगर श्रीलंका के हमने पढ़ा है तो दोस्तों याद रखिए पाकिस्तान के पूछ ले, पाकिस्तान का सबसे बड़ा यहाँ पर शहर तो आपका कराची, बांग्लादेश का कौन सा है तो ढाका, नेपाल का कौन है तो आपके काठमांडू, ठीक है। और अगर चीन का पूछे तो आपको बताना है संघई। क्या पूछे? अगर आपसे चीन का पूछे तो आपको चीन का बताना है संघई बताना है, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला है जापान की मुद्रा का नाम बताना है, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है जापान की मुद्रा।
दोस्तों जापान की मुद्रा का नाम बताइएगा। हमने कहा सर जापान की अगर बात करते हैं तो जापान की मुद्रा का नाम है एन। क्या है? एन, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। क्लियर है ना? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए कि जैसे आपका देश दिए हैं जैसे जापान, तो जापान की मुद्रा का आपको जानते हैं एन हो गया है। चीन की मुद्रा का नाम है युआन, जो कि मूल मुद्रा है, और एक आपका है रेनमिनबी। यहाँ पर अमेरिका की राज, अमेरिका की मुद्रा क्या है? डॉलर है। रूस की मुद्रा क्या है? रूबल है। यहाँ पर देखिएगा दक्षिण कोरिया की आपकी मुद्रा का नाम क्या है? वान हो जाएगा। म्यांमार की मुद्रा पूछे तो आपको क्या बताना है, क्या बताना है, क्या बताना है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जांका अथवा जानको एक अनूठा सांस्कृतिक रिवाज है जिसका पालन के उत्सव के रूप में किया जाता है, में जीवन के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर याद रखिए ये नेपाल का है, ये उत्सव जो आपका है नेपाल का है। जांकोआ या जानको एक अनु आ, मतलब एक सांस्कृतिक रिवाज है जिसको नेपाल में जीवन के उत्सव के रूप में जानते हैं, है ना। आ, दसई जो आपका नेपाल का सबसे सांस्कृतिक त्योहार आपका है, नवरात्रि के समय प्रारंभ होता है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है मारफती के गाने लोकप्रिय हैं। मारफती के जो गाने हैं ये लोकप्रिय आपके हैं बांग्लादेश में। कहां पर है? बांग्लादेश। इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। और यहीं पर एक शब्द आपसे पूछा जाता है दोहोरी, है ना। देखो बांग्लादेश के जो आपके थे वो कौन है? मारफती। अगर पूछे दोहोरी जो गाने हैं, दोहोरी जो आपके पारंपरिक लोकगीत हैं ये कहाँ के हैं? तो आपके नेपाल का है। दोहोरी जो आपका है नेपाल का है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी श्रीलंका की एक पारंपरिक नृत्य शैली है? चलिए बताना है यहाँ पर जो आंसर है वो आपका राइट इनमें से क्या हो जाएगा। श्रीलंका की एक पारंपरिक नृत्य शैली है और हमने बताया एक शब्द बताया था कैंडी, बताया था ना, तो बस उसी से याद रखना कैंडियन नृत्य जो आपका है ये श्रीलंका का एक पारंपरिक नृत्य शैली है। ऑप्शन नंबर आपका बन जाएगा बी नंबर ए राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा म्यांमार का सबसे बड़ा जातीय समूह है? म्यांमार में सबसे बड़ा जातीय समूह जो आपका है वो दोस्तों है बामर। क्या है? बामर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, बामर हो जाएगा, ठीक है ना। जो बर्मी भाषा बोलते हैं, है ना, बर्मी भाषा बोलते हैं, याद रखिएगा। दो तिहाई हिस्से में आपको इसकी संख्या आपकी है। यहाँ पर इरावती नदी के किनारे आपकी बसे हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सोपारक, क्या दिया है? सोपारकर और उनकी विश्वव्यापी पहल डांस फॉर ए कॉज का लोगो सरकार द्वारा जारी एक आधिकारिक डाक टिकट पर मुद्रित किया जा रहा है। तो दोस्तों ये आपका जो मुद्रित किया जा रहा है वो भूटान, इसका आंसर हो जाएगा राइट। मतलब जो बॉलीवुड, बॉलीवुड कोरियोग्राफर और विश्वव्यापी पहल है डो डांस फॉर ए कॉज, इसके संस्थापक संदीप सोपारकर हैं, है ना। तो ये याद रखिए किस पर, तो आपके मुद्रित किया जा रहा है डाक टिकट पर किया जाता है। इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है कौन सा जलमार्ग भारत और बांग्लादेश प्रोटोकॉल मार्ग के माध्यम से भारत की मुख्य भूमि के साथ संपर्क प्रदान करता है? तो दोस्तों याद रखिएगा ये, ये जो आपका है भारत और बांग्लादेश के साथ जो एक प्रोटोकॉल है, उस मार्ग के माध्यम से भारत की मुख्य भूमि के साथ जो संपर्क साझा करता है, ये जो आपका है नेशनल वाटर जो आपका दिया है ए नंबर हो जाएगा एन डब्ल्यू टू, अर्थात राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या टू, नेशनल हाईवे मार्ग नंबर टू जो आपका है ये ब्रह्मपुत्र नदी पर बांग्लादेश प्रोटोकॉल है ना, भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल से गुजरता है। धुबरी जो कि आपके असम में है, सादिया जो कि असम, इसके बीच लगभग आपकी दूरी भी आपकी आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। तो यहाँ पर आंसर आपका ये हो जाएगा वाटर हाईवे। अगर हम आपसे क्वेश्चन ये पूछे वाटर हाईवे जो वन है वो कौन सा है, भारत का जो वाटर हाईवे वन है वो आपका कौन है, तो भारत का वाटर हाईवे वन जो कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राज, रा, राष्ट्रीय जलमार्ग है, जब से सबसे लंबा, और ये देखो आपका 1620 किलोमीटर, 1620 किलोमीटर है, है ना, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग है, जो कि कहां से, तो आप कहेंगे सर ये प्रयागराज से हल्दिया के मध्य जाता है, वाटर हाईवे वन सबसे बड़ा है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर ये जो क्लास है वो आपकी कंप्लीट होती है, जिसमें आपने भारत के पड़ोसी देशों में से हर एक वो चीज कवर कर लिया, चाहे वो राजभाषा हो, चाहे राजधानी हो, चाहे सीमा देश हो या राष्ट्रीय फल हो, हर एक चीज हमने यहाँ पर कवर कर दिया। इस वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा, नोट्स भी बना लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर भी करिएगा, ठीक है। धन्यवाद सभी को, जय हिंद।